हेलो एवरीवन, स्वागत है सभी का Ramanujan school of studies 0 to infinity में। फंडामेंटल कॉन्सेप्ट ऑफ फिजिक्स में हम करने वाले हैं आज Lecture-7 और आज हम लोग समझेंगे GRAPHICAL रिप्रेजेंटेशन, मतलब जो हमारा पोजीशन है, वेलोसिटी है, एक्सेलरेशन है, इन तीनों चीज में कैसे ग्राफ अगर आता है तो हम कैसे उसको इंटरप्रेट कर सकते हैं, किस तरह से देखेंगे ग्राफ को, और ग्राफिकल अगर क्वेश्चन आता है तो उस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट है डेफिनेशन का, वो चीज हम लोगों ने पहले ही देख लिया था। क्या पहले तो ये हमारा देखें, यहाँ पे ये पोजीशन है, x को हम पोजीशन कहते हैं, ध्यान से समझेंगे, वेट ए मिनट। X हमारा पोजीशन, तो वेलोसिटी क्या होता है? Velocity is dx over dt, हम लोगों ने किया था, that is first derivative of position with respect to time, तो ये वेलोसिटी होता है, ठीक है। और एक्सेलरेशन जो हमारा होता है वो होता है dv over dt। ये चीज को हमने देखा था कि अगर हमारे पास वेलोसिटी का टाइम के साथ अगर हमारा एक्सप्रेशन है तो अगर हम इसका फर्स्ट डेरिवेटिव निकालेंगे तो एक्सेलरेशन आ जाएगा। और साथ में हमने ये भी देखा था कि एक्सेलरेशन को ऐसे भी हम लोग लिख सकते हैं d over dt और v के जगह हम लिख सकते हैं dx over dt। मतलब अगर हमारा पोजीशन टाइम ग्राफ है, मतलब अगर पोजीशन का टाइम के साथ रिलेशन गिवन है तो अगर उसका डबल सेकंड डेरिवेटिव निकालेंगे तो वो हमारा एक्सेलरेशन हो जाएगा। फर्स्ट डेरिवेटिव हमारा वेलोसिटी होगा और सेकंड डेरिवेटिव एक्सेलरेशन हो जाएगा। So acceleration is second derivative of position with respect to time. ये तीन चीज है, इसी तीन चीज को ध्यान से समझना है यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे कह रहा है the position of an object, एक पोजीशन है, एक ऑब्जेक्ट है, उसका पोजीशन है, moving along x axis varies with time as shown in figure। ये फिगर गिवन है, एक्चुअली ये बहुत ही स्टैंडर्ड बुक का है। Graph the velocity versus time, ये पोजीशन गिवन है, ए वाला पार्ट गिवन। अब यहाँ पे क्या रहा है कि ग्राफिंग करना हमें वेलोसिटी वर्सेस टाइम का, ठीक है। तो पोजीशन टाइम गिवन, ये पोजीशन है और ये टाइम है, पोजीशन टाइम का ग्राफ गिवन है और हमें फाइंड आउट करना है graph between velocity versus time का, और साथ में एक्सेलरेशन वर्सेस टाइम और एटी ग्राफ भी फाइंड करना है, दोनों चीज। तो दोनों चीज ऑलरेडी यहाँ पे फाइंड है, बट यहाँ पे हम लोग समझेंगे। देखिए, अगर हम लोग बात करते हैं 0 से TA तक, यहां से यहां तक, ठीक है, कुछ पोर्शन को हम लोग TA से TB को ले सकते हैं, यहाँ से TB से TC को ले सकते हैं, ठीक है। ध्यान देंगे TC से हम TD ले लेंगे, ये अलग अलग पोर्शन है Motion का अलग अलग टाइम पे। ऐसा क्यों है कि इस टाइम पे कुछ ना कुछ चेंजेस हो रहा है। तो अगर हम लोग यहाँ पे देखें 0 से TA तक, तो 0 से TA तक जो है एक समान रेट से यहाँ से यहाँ तक पोजीशन इंक्रीज कर रहा है, मतलब x increase कर रहा है, पोजीशन क्या हो रहा है, इंक्रीज कर रहा है, ठीक है। सो यहाँ से यहाँ तक जो वेलोसिटी क्या होगा हमारा, इंक्रीज करेगा, राइट। सो वेलोसिटी जो है at x is equal to 0 पे वेलोसिटी 0 होगा, but at x is equal to 2a पे वेलोसिटी 0 से लीनियरली इंक्रीज करके किसी पर्टिकुलर पॉइंट तक आएगा, यहाँ तक आ गया, तो ये लीनियरली हुआ, ठीक है। तो ये हमारा वेलोसिटी हो गया जो कि लीनियरली इंक्रीज किया, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, चूंकि यहाँ से 0 से TA तक जो वेलोसिटी है, ध्यान से समझेंगे, लीनियरली इंक्रीज कर रहा है, ठीक है। तो ये जो स्लोप है वेलोसिटी टाइम का, Vx और t का जो स्लोप निकालेंगे, ये स्लोप क्या है, कांस्टेंट है। स्लोप क्या है, कांस्टेंट है। तो चूंकि स्लोप कांस्टेंट है तो एक्सेलरेशन क्या होगा, कांस्टेंट होगा, कोई फिक्स वैल्यू, और स्लोप हमारा पॉजिटिव है तो एक्सेलरेशन कांस्टेंट होगा। सो 0 से a तक कुछ कांस्टेंट एक्सेलरेशन होगा। सो यहां से यहां तक जो AT है कांस्टेंट है तो वो parallel to the x axis होगा, क्योंकि ये इंक्रीज एक्सेलरेशन हो नहीं रहा है। तो 0 से a तक ये कांस्टेंट एक्सेलरेशन का ग्राफ ऐसे स्ट्रेट लाइन आ जाएगा, ठीक है। तो अब ध्यान से हम देखेंगे यहाँ पे कि ग्राफ अगर 0 से TA तक है, ऐसे इंक्रीज किया लीनियरली, ये पैराबोलिक टाइप का है ग्राफ, तो यहाँ पे जो स्लोप है, जो dx over dt निकालेंगे हर एक पॉइंट पे, उसको अगर प्लॉट करेंगे तो ये लीनियरली आ जाएगा ऐसे, ठीक है, लीनियरली आ जाएगा। और लीनियरली आएगा तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ आ गया, और वेलोसिटी टाइम ग्राफ का स्लोप जो है कांस्टेंट है लेकिन पॉजिटिव स्लोप है, ठीक है। ये स्लोप क्या है, पॉजिटिव है। सो पॉजिटिव के कारण इसका कुछ फिक्स्ड एक्सेलरेशन होगा, ये हमारा एक्सेलरेशन होगा 0 से TA तक। अब सेकंड पोर्शन TA से TB तक देखते हैं। अगर TA से TB तक अगर हम लोग ध्यान से देखें यहां से यहां तक, ठीक है, तो इस केस में ये जो वेलोसिटी, ये जो पोजीशन टाइम है, ये पोजीशन टाइम का अगर हम देखें ध्यान से तो स्लोप क्या है हमारा, कांस्टेंट है। पोजीशन टाइम स्लोप जो पोजीशन है कांस्टेंट रेट से इंक्रीज कर रहा है। यहाँ से 0 से a तक कांस्टेंट रेट से इंक्रीज नहीं कर रहा था, बट यहाँ पे कांस्टेंट रेट से इंक्रीज कर रहा है, तो रेट कांस्टेंट है। अब अगर रेट कांस्टेंट है तो xt का जो स्लोप होता है वो क्या होता है हमारा, वेलोसिटी, ठीक है, और xt का स्लोप कांस्टेंट है तो वेलोसिटी TA से TB तक कांस्टेंट होना चाहिए। सो TA से TB तक अगर हम देखें, कलर चेंज कर लेते हैं, सो TA से TB तक ये वेलोसिटी हमारा कांस्टेंट है, ठीक है। यहाँ पे ये जो है TA से TB तक अगर हम पोजीशन टाइम ग्राफ करें तो ये लीनियरली इंक्रीज कर रहा है, तो वेलोसिटी स्लोप कांस्टेंट होगा, स्लोप कांस्टेंट होगा इसका मतलब वेलोसिटी कांस्टेंट होगा। अब चूंकि वेलोसिटी कांस्टेंट है यहां से यहां तक, there is no change in velocity, इसका मतलब एक्सेलरेशन चूंकि चेंज नहीं होता मैग्नीट्यूड में, तो एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। सो TA से TB तक एक्सेलरेशन हमारा जीरो हो गया, यहां से यहां तक सीधा एक्सेलरेशन यहाँ कांस्टेंट से लेके यहाँ पर सीधा जीरो आ गया, तो ग्राफ कुछ इस तरह से यहाँ पे ब्रेक हो जाएगा। ओके, now अगर हम बात करें, ध्यान से देखेंगे, TB से TC, TC से TD तक, तो इस पोर्शन में देखिए यहां से यहां तक तो इंक्रीज कर रहा था, ठीक है, विथ पॉजिटिव रेट। यहाँ पे रेट क्या था, पॉजिटिव था। ध्यान से देखेंगे ग्राफ का जो स्लोप है, आप देखेंगे पोजीशन का जो रेट है, जो हम स्लोप निकालेंगे वो पॉजिटिव था, लेकिन यहां से जो स्लोप होगा that is dx over dt, ये निगेटिव होता चला जाएगा और ये मैक्सिमम पॉइंट पे क्या हो जाएगा, dx over dt zero हो जाएगा। सो यहां से स्लोप डिक्रीज करता जाएगा, इसका मतलब है वेलोसिटी यहां से TD तक लीनियरली डिक्रीज करेगा। तो यहां से देखिए ये पोर्शन लीनियरली डिक्रीज कर रहा है और TD पर आने पर dx over dt क्या और टेंजेंट स्लोप जीरो हो गया, इसका मतलब स्लोप यहाँ पे TD पे स्लोप क्या हो गया, जीरो हो गया। अब TD पे स्लोप जीरो हो गया पॉइंट TD पे, इसका मतलब क्या, वेलोसिटी एट this point यहाँ पे अगर हम देखें ये जीरो हो गया, मतलब यहां से यहां तक क्या था हमारा निकल रहा था, हमारा वेलोसिटी इंक्रीज कर रहा था और वेलोसिटी यहाँ पे आके फाइनली यहाँ पे जीरो हो गया। सो TD तक अगर हम देखें यहां से इस पोर्शन तक, that is TB से TD तक हमारा स्लोप क्या है, ये जो स्लोप है dx over dt ये डिक्रीज कर रहा है, ठीक है, डिक्रीज कर रहा था, वेलोसिटी भी डिक्रीज कर गया, यहाँ पे वेलोसिटी डिक्रीज किया। अब यहाँ पे वेलोसिटी का जो स्लोप है, ध्यान से देखेंगे वेलोसिटी का स्लोप क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा tan theta, ठीक है, यहाँ पे। अब यहाँ पे tan theta जो है वेलोसिटी टाइम ग्राफ में ये हमारा है निगेटिव और ये कांस्टेंट है, इसका मतलब है TB से लेके TD तक जो स्लोप होगा वो निगेटिव होगा, और चूंकि स्लोप निगेटिव है और ये हमारा VT का स्लोप आएगा, ठीक है, वेलोसिटी टाइम ग्राफ का स्लोप आएगा और VT का स्लोप क्या होता है, एक्सेलरेशन, तो इस केस में एक्सेलरेशन कांस्टेंट होगा बट निगेटिव होगा। सो TB से TC तक एक्सेलरेशन हमारा क्या है, TE तक एक्सेलरेशन निगेटिव होगा, ओके, बट कांस्टेंट होगा। अब फर्दर आगे देखते हैं TD से TE तक। अब TD से TE तक पोजीशन कहां तक चला गया, मैक्सिमम पोजीशन यहां तक आ गया और यहाँ पे पोजीशन क्या हो रहा है, घट रहा है। अब चूंकि पोजीशन घट रहा है, पोजीशन जो है घट रहा है, मतलब ये बैक आ रहा है, इसका मतलब है वेलोसिटी हमारा लीनियरली डिक्रीज करेगा। वेलोसिटी हमारा लीनियरली डिक्रीज किया TD से TE तक, इस पोर्शन तक, और चूंकि वेलोसिटी हमारा निगेटिव डिग्री ये किया, और इस केस में जो स्लोप है हमारा, ठीक है, ये स्लोप अगर आप देखेंगे तो ये कांस्टेंट हो गया, राइट, ध्यान से देखेंगे। So we have, wait a minute, चूंकि स्लोप कांस्टेंट है तो हमारा एक्सेलरेशन भी जीरो होगा, ठीक है। ये vt का टाइम यहाँ से यहाँ तक एक्सेलरेशन जीरो होगा, पहले ही हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। अब TE से TF की बात कर रहे हैं तो इस केस में अगर आप देखेंगे, ध्यान से देखेंगे तो पोजीशन जो है यहाँ पे इंक्रीज करना स्टार्ट हो गया बट विथ निगेटिव साइन ऐसे, ठीक है, ध्यान से देखिए, और इसके बाद यहाँ पे कांस्टेंट हो रहा है। तो इस ड्यूरेशन में अगर हम बात करें तो वेलोसिटी चूंकि <clears throat> हो रहा है तो ये वेलोसिटी क्या होगा, इसका स्लोप यहाँ से टी से टी तक इंक्रीज कर रहा है और यहाँ तक आने में इस पोर्शन में स्लोप क्या कांस्टेंट है, तो एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ अगर हम देखेंगे तो ये कांस्टेंट होगा बट पॉजिटिव होगा, ओके। और फाइनली यहाँ पे लास्ट पोर्शन में यहाँ पे पोजीशन कांस्टेंट हो जाता है, जैसे ही पोजीशन कांस्टेंट हो जाएगा there is no change in position, मतलब Rest में आ जाएगा, तो वेलोसिटी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, इस पोर्शन पे जीरो हो जाएगा और एक्सेलरेशन भी जीरो हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोग स्लोप देखेंगे, किसका स्लोप देखेंगे, XT graph का। अगर XT graph का स्लोप पॉजिटिव है तो वेलोसिटी हमारा पॉजिटिव होगा, ध्यान से देखेंगे वेलोसिटी हमारा पॉजिटिव होगा। XT graph का अगर स्लोप निगेटिव है तो वेलोसिटी निगेटिव होगा। अगर वेलोसिटी कांस्टेंट, वेलोसिटी का स्लोप कांस्टेंट है तो एक्सेलरेशन जीरो होगा। तो इसी तरह से हम लोग क्वेश्चन जैसे जैसे आएगा वैसे वैसे हम लोग देखते जाएंगे और क्वेश्चन को करेंगे, ठीक है। I hope ये चीज समझ में आ गया होगा। एक और देख लेते हैं यहाँ पे, how an acceleration time graph is related to velocity time graph. Acceleration time graph अगर गिवन है तो उससे वेलोसिटी टाइम ग्राफ कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। या फिर वेलोसिटी टाइम ग्राफ गिवन है तो इससे एक्सेलरेशन। तो यहाँ पे वेलोसिटी टाइम ग्राफ अभी हम लोगों ने चर्चा कर लिया था, यहाँ पे लीनियरली वेलोसिटी टाइम ग्राफ था और एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ यहाँ पे देखा था। चलिए यहाँ पे देखते हैं, इस केस में अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे वेलोसिटी क्या है, जीरो है, ठीक है। t is equal to 0 पे वेलोसिटी कुछ कांस्टेंट है, जीरो नहीं है, वेलोसिटी इनिशियल वेलोसिटी है। और फाइनली यहाँ तक आके, ठीक है, वेलोसिटी इंक्रीज किया विथ इसका स्लोप क्या हो रहा है, स्लोप यहाँ पे ऐसे था, ध्यान से देखेंगे, ठीक है, और यहाँ पे स्लोप इंक्रीज कर रहा है, ठीक है, स्लोप इंक्रीज कर रहा है, इसका मतलब है इस पॉइंट तक एक्सेलरेशन, यहाँ पे देखेंगे कि स्लोप यहाँ पे vt अगर जस्ट इनिशियल पॉइंट पे देखेंगे तो vt का स्लोप जीरो होगा, ठीक है। तो एक्सेलरेशन इनिशियल पॉइंट पे क्या होगा, जीरो होगा। धीरे धीरे ये TA point तक बढ़ेगा, क्योंकि TA point के बाद अगर हम स्लोप निकालना स्टार्ट करें तो स्लोप जो है घटना स्टार्ट हो जाता है VT graph का, तो मतलब एक्सेलरेशन फिर घटेगा। और इस पॉइंट पे B point पे आके हमारा स्लोप क्या हो गया, जीरो, VT graph का स्लोप क्या हो गया, जीरो हो गया। तो इस पॉइंट पे आके एक्सेलरेशन हमारा हो जाएगा जीरो। तो यहाँ पे देखिए जीरो से TA तक, TA maximum slope है, क्योंकि A point पे जो स्लोप है वो मैक्सिमम है, तो एक्सेलरेशन यहाँ पे मैक्सिमम होगा TA पर। और इसके बाद TA से TB तक यहाँ एक्सेलरेशन घटना स्टार्ट होगा, क्योंकि V इस पॉइंट पे T point पे VT का स्लोप जीरो हो गया, तो TA point पे TB point पे जो एक्सेलरेशन है TA से घटना स्टार्ट हो गया, देखिए घट के यहाँ पे, यहाँ TB पे क्या हो गया, जीरो। अब इसके बाद वेलोसिटी अगेन यहाँ पे डिक्रीज कर रहा है टाइम के साथ, कांस्टेंट नहीं है, डिक्रीज कर रहा है, चूंकि वेलोसिटी डिक्रीज कर रहा है तो यहाँ पे टीबी से टीसी तक, कहाँ है टीसी, टीसी भी, इस टीसी तक हमारा जो स्लोप है, इस टीसी पॉइंट पर अगर हम स्लोप देखेंगे तो ये मैक्सिमम होगा, लेकिन निगेटिव में। सो यहाँ पे मैक्सिमम एक्सेलरेशन हो जाएगा, अगेन निगेटिव में, यहाँ पे पॉजिटिव में मैक्सिमम होगा, यहाँ पे निगेटिव में मैक्सिमम होगा। और इसके बाद वेलोसिटी कुछ टाइम के बाद यहाँ पे आके अगेन यहाँ पे अगर स्लोप देखें तो जीरो हो जाता है, तो एक्सेलरेशन यहाँ पे जीरो हो गया। तो इस ड्यूरेशन में आप ध्यान से देखेंगे जहां जहां स्लोप वेलोसिटी का, जहां जहां वीटी ग्राफ का स्लोप हमारा जीरो हो गया, जीरो हुआ, वहां पे एक्सेलरेशन हमारा जीरो हो गया। मतलब इस सॉरी एक्सेलरेशन यहाँ वीटी ग्राफ का जहां जहां स्लोप मैक्सिमम हुआ वहां पे हमारा एक्सेलरेशन क्या हो गया, जीरो हो गया। मतलब टीबी पे एक्सेलरेशन जीरो हो गया। और हमारा इस पॉइंट पे अगर हम देखें टीसी के बाद ये वाला पॉइंट है, वहां पे एक्सेलरेशन हमारा जीरो हो गया। अगर ये पॉइंट हम डी ले लेते हैं तो ठीक है, एक तो ये। दूसरा स्लोप दो तरह से निकला, एक पॉजिटिव स्लोप ऐसे निकाले और एक निगेटिव स्लोप। तो जहां जहां स्लोप मैक्सिमम होगा वहां पे एक्सेलरेशन मैक्सिमम होगा, ये वाला पॉइंट मैक्सिमम होगा, लेकिन निगेटिव अगर स्लोप में जाकर मैक्सिमम होगा तो एक्सेलरेशन निगेटिव चला जाएगा। तो इस तरह से हम स्टडी करेंगे ग्राफ को, और जैसे जैसे ग्राफ को हम स्टडी करेंगे, ठीक है, टेक्स्ट के हिसाब से, तो बहुत कुछ क्लियर होता चला जाएगा। अभी स्टार्टिंग है, धीरे धीरे चलेंगे, क्लास को अपना धीरे धीरे बढ़ाएंगे तो आपको सारा कुछ समझ में आ जाएगा। चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं। I think आपको वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ज्वाइन कर सकते हैं। Thanks for watching till have a nice day. और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, और जितना अधिक से अधिक है शेयर कर ले, सब्सक्राइब करें, ठीक है, बेल आइकन बटन को भी आप प्रेस कर लीजिए, जिससे कि जो वीडियो मैं बनाऊँ सब जो नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। चलिए इतना ही रखते हैं आज के लिए। Have a nice day, जय हिंद।